विल गौरफ तनेजा के अगर बात करे ज्यानी की फ्लाइंग बीस्ट इन्हें कल उनके बॉडड़े के दिन ही अरेस्ट कर लिया गया था सेक्टर 51 के मेट्रो स्टेशन पे भीड एखटा करने के लिए उसके बाद उन्हें बेल तो मिल गई लेकिन ये प्लान दरसल उनकी वाइफ रीतू राठी का था और उनके पती को सर्प्राइस देने के लिए उन्हें फैंस को इन्वाइट किया था लेकिन उन्हें नहीं पता था इतनी जादा तादात में लोग आएंगे लेकिन उफकॉस विदाउट पर्मिशन भेड़े घठा करने के जुरुम में जो है कोबिट प्रटकॉल्स के चलते भी गौरफ को जेल हो गई जेल के बाद बेल से तो आउट हो ही गए लेकिन आपको बता दे कि ये दोनों की जो लव स्टोरी है इसके बारे में लोग काफी समय से जानना चा बता दे आपको रितू जो है ये एक पाइलेट है और गौरफ तनेजा भी पाइलेट हुआ करते थे और अब तो वो खुद लौब ही पढ़ रहे हैं आपको बता दे ये कुछ सार पहले की बात है जब गौरफ पाइलेट हुआ करते थे तो हर छे मैने के बाद नॉड़ा मे उनकी ट्रेनिंग हुआ करती थी तो उस समय वो ट्रेनिंग के लिए नॉड़ा आये थे एक होटल में खाना खाने अपने दोस्त के साथ गए थे तो वहाँ पे रितू भी अपने एक सहली के साथ गई थी और रितू ने जब उन्हें देखा तब रितू को काफी पसंदा है लेकिन उन्हें लगा कि यह काफी अच्छे है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आम शूर यह कोई बड़े बिजनसमान होंगे कोई गर्फरेंड होगी तो उन्होंने कुछ भी नहीं किया वहां से निकल गई उसके बाद जो है ट्रेनिंग सेंटर में उस वक्त गौरव तने ज में तब रितु ने भी उन्हें देखा और रितु को पता चला कि वह भी एक पाइलेट है मनी मन वह खुश भी हुई थी और उसके बाद आपको बता दे कि अपनी फ्रेंड के साथ ब्रेक्फिस्ट खाने बैठी थी और गौरव अपने दोस्त के साथ खाने बैठे थे तो उ उनसे उनका इंट्रडक्शन हुआ मिलके उन्होंने एक साथ ब्रेक्फिस्ट भी किया जिसके बाद गौरव का अच्छल लास्ट नेम क्या है यह रितु को पता भी नहीं था उन्होंने होटल रेसप्शन में पूछ कर उनका नाम पता किया ट्रेनिंग खतम होने के बाद च में मन से वह डेट करने लगे सब्टेंबर में फामिली को बताया उनका रोका हो गया और कुछ महिनों के बाद उनकी शादी भी हो गई और उनकी शादी को छे साल हो चुके है उनने दो प्यारी-प्यारी बच्चिया है और रितु अभी भी पाइलेट है और फॉल टाइंग अच्छा लगा हो जानकर इन दोनों की लव स्टोडी के बारे में क्या कुछ कहना है do like me know in the comment section I'll see you soon